नमस्कार दोस्तों स्वागर है आप सभी का तेकिराच यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने रेट मी एस टू पर सिस्टेम स्टोरेज प्रॉब्लम सॉल्फ कैसे कर सकते हैं तो दोस्तों यहां पर कभी कभी क्या हो जाते हैं और वो एमटी होने की नाम नहीं लेते तो दोस्तों कैसे कैसे करके आपको सिस्टेम यहां पर जो पर यहां पर जो है एक प्रोब्लेम है तो आप फिक्स कर सकते हैं बिलकुल आसानी से तो चलिए वीडियो को बिना देर के वे शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकों को प्लिक जरू करें यह यह आप उनलाइन पेसा कमाना चाते हैं तो दिस्क्रिप्शन पर लिंक मिल जाएगा किसी भी प्रोब्लेम के रिगार्ड़ें पर हमें ट्विटर पर फोलो करके मेसेज जरू करें तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं तो दोस्तों सबसे पहले तो फ्रीयाइब करने का सबसे अच्छा तरीक है अगर आपके फोन पर वीडियो फोतो बगरा है तो आप उनको गेली पर जाके डिलेट कर दें जल्दी से ठीक है यह लिए पर जाके डिलेट करना है काफी नहीं है आप ठ्रास्ट बिंट रेट पिक्चर से वह स्टोर हो जाते तो इससे पर प्रॉब्लेम करते रहते तो जाके उसको डिलेट करना होगा ठीक है सारे सब दोस्तों यहाँ पर आपको जीतने वे अप्लिकेशन अन्यूस है तो उन सब को भी आपको अनिस्टॉल करना होगा क्योंकि दोस्तों यहाँ पर ठी अगर आप कोई भी बैड अप्लिकेशन इंस्टॉल कर रखा है डिवाइस के अंदर पर तो उसको भी क्लीन आप जरूर से कर देना और एबाउट फोन पर जाके दोस्तों आप सबसे पहले स्टोरेज को चेक कीजिए अगर स्टोरेज में दोस्तों काफी जादा स्टोरेज जो यहाँ पर खेश को क्लियर कर सकते हैं बहुत सारे खेश आपका क्लियर हो जाएगा तो आप यह सब कर सकते हैं यहाँ ठीक है सारी साथ दोस्तों आपका मोबाइल सौफ़एर अपडेट नहीं है तो मोबाइल सौफ़एर को अपडेट जरू से कर लेना क्योंकि दोस्तों कि यहाँ पर मैं आपको ले चलता हूं फाइल मेंजर पर जाके दोस्तों फाइल व्गरा को चेक करें तो आप उनको भी डिलेट ज़रूसे कर लेना उसके पाद दोस्तों हम यहाँ पर ठ्रस्ट बीन दूनने की कोशिश करें तो ठ्रस्ट बीन दोस्तों यहाँ पर मुझे नहीं लगता है कि होगा ठीक है अगर है तो यहाँ पर हम देख लेगे तो यहाँ पर दोस्तों कोई भी ट्राश नहीं है तो बस दोस्तों आपको इतना कर लेना है अगर दोस फूल प्रॉब्लेम शो करते देते तो उन पे आपको क्या करना है सारे फाइल को आप जो है गूगल राइफ पर सेंड कर दीजिए और उसके बाद दोस्तों आपके जो कंटेक्स से उसको इंपोर्ट करके या फिर एक्सपोर्ट करके आप किसी भी गूगल के जो इमेल है ठीक करने के बाद दोस्तों आपका जो फोन है उसका इस्पेस पूरा क्लियर हो जाएगा और आपका इस्टोरेज प्रॉब्लम भी सॉल्फ हो जाएगा और दोस्तों हो सके तो आप एक एसडी कार्ड जो है वह भी जिरूद से यूज़ कर लेना ठीक है तो बस इतना सा काम आपक कर लेना है उसके बार इस्टोरेज प्रॉब्लम सॉल्फ हो जाएगा तो आज की इस वीडियो बड़ोस सबस इतने टैंक्स पर आचिंग